अध्याय 20 फ्रांसीसी सुरक्षा का समस्या problem of French security France की आशंका। प्रथम विश्व युद्ध के बाद यूरोपीय राजनीति के क्षेत्र में सबसे विकट समस्या सुरक्षा की थी। युद्ध की विभीषिका की पृष्ठभूमि में सभी राष्ट्र त्रस्त थे। ये सत्य है कि वर्साय की संधि द्वारा एक ऐसी व्यवस्था कायम करने का प्रयास किया गया था, जिसमें भविष्य में राष्ट्रों के बीच युद्ध न हो। लेकिन वर्साय व्यवस्था से यूरोपीय सुरक्षा की पेचीदा समस्या का समाधान न हो सका। वस्तुतः पेरिस की शांति संधियाँ यूरोपीय सुरक्षा की समस्या का अंत नहीं, वरन प्रारंभ थी। इसके बाद भी सुरक्षा की खोज का प्रयत्न पहले से अधिक गंभीरता से जारी रहा। विश्व शांति को सुरक्षित रखने और सुरक्षा की मांग को पूरा करने के लिए ही शांति सम्मेलन में राष्ट्र संघ लीग ऑफ़ नेशंस की स्थापना की गई थी। लेकिन सुरक्षा की समस्या इतनी गंभीर थी कि राष्ट्र संघ इसके लिए पर्याप्त प्रतीत नहीं हो रहा था। अतएव सुरक्षा प्राप्ति के लिए कई दूसरे तरह के प्रचार भी किए गए। युद्ध के बाद फ्रांस के लिए सुरक्षा की समस्या सबसे अधिक गंभीर थी। सवा चार वर्षों के भीषण संघर्ष के उपरांत फ्रांस को विश्व युद्ध में विजय मिली थी और संपूर्ण देश में इस विजय की खुशी बड़े ही उल्लास के साथ मनाई गई थी। परंतु ये खुशी अत्यंत क्षणिक थी। दूसरे ही दिन से वह अपने को भयभीत अवस्था में पाने लगा और विजय उल्लास के साथ ही गंभीर चिंता भी शीघ्र ही परिलक्षित होने लगी। उसको सबसे अधिक डर पराजित जर्मनी से था। सत्रहवीं और अठारहवीं सदियों में फ्रांस की शक्ति यूरोप में अद्वितीय थी। वे यूरोप का सबसे शक्तिशाली सैनिक राष्ट्र था, पर 1870 में जब सेडान के मैदान में वे जर्मनी से बुरी तरह परास्त हुआ, तब उसकी शक्ति का भ्रम एकाएक दूर हो गया। उस समय मध्य यूरोप में एक ऐसे राष्ट्र का जन्म हो चुका था, जो न केवल क्षेत्रफल और जनसंख्या में फ्रांस से बड़ा था, अपितु कोयले, लोहे आदि प्राकृतिक साधनों में भी वे फ्रांस उसका मुकाबला नहीं कर सकता था। इसके अतिरिक्त जर्मन लोगों में सैन्य संगठन की अपूर्व क्षमता थी। 1914 में फ्रांस को छह सप्ताह के लिए भी युद्ध में टिकना असंभव हो जाता, यदि ब्रिटेन उसकी सहायता के लिए रणक्षेत्र में नहीं उतर पड़ता। फ्रांसीसी राजनीतिज्ञों का कहना था कि जर्मनी अभी भी सैनिक दृष्टि से अधिक शक्तिशाली है। जर्मनी की आबादी यूरोप के अन्य राज्यों से अधिक थी और फ्रांस के अनुपात में तो बहुत अधिक। फ्रांस को भय था कि यदि उसकी आबादी में तनिक भी गिरावट हुई तो वे जर्मनी का शिकार हुए बिना नहीं रहेगा। इसके अतिरिक्त फ्रांस का एकमात्र मित्र रूस इस समय बोल्शेविकों के हाथ में चला गया था और फ्रांस उनसे ये आशा नहीं कर सकता था कि मौका पड़ने पर वे उसकी मदद करेंगे। इन त्रुटियों को फ्रांसीसी अच्छी तरह जानते थे और कोई ऐसा उपाय करना चाहते थे कि जिससे भविष्य में उन्हें इस तरह के संकट का सामना न करना पड़े। अतः युद्ध के समाप्त होते ही फ्रांस अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा के उपायों की खोज में व्यस्त हो गया।
वास्तव में जैसा प्रोफेसर कार का कहना है 1919 के बाद फ्रांसीसी सुरक्षा की मांग यूरोपीय राजनीति का सबसे महत्वपूर्ण एवं स्थायी तथ्य था। Footnote one The most important and persistent single factor in European affairs in the years following was the French demand for security. By Carr, International Relation Between Two World War, page 25, note completed. पृष्ठ 212 भौगोलिक गारंटी। जर्मनी के भावी आक्रमण से फ्रांस को सुरक्षित करने के लिए पेरिस शांति सम्मेलन में फ्रांसीसी प्रतिनिधि ने मांग की कि राइन नदी के बाएँ तट के प्रदेश को जर्मनी से पृथक करके एक अलग राज्य बना दिया जाए और ये राज्य फ्रांस के प्रभाव में रहे। फ्रांस इस तरह की व्यवस्था को भौगोलिक गारंटी, फ़िज़िकल गारंटी कहता था, पर अन्य मित्र राष्ट्र फ्रांस को इस प्रकार की भौगोलिक गारंटी देने के लिए उद्यत नहीं है। विल्सन और लॉयड जॉर्ज ने राइन नदी तक फ्रांसीसी सीमा को बढ़ाने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि इस प्रकार की व्यवस्था करने से राइनलैंड के 50 लाख के लगभग जर्मनी के लोग अपने राष्ट्र से अलग हो जाएँगे और ये राष्ट्रीयता के सिद्धांत के विपरीत होगा। विल्सन और लॉयड जॉर्ज राइनलैंड को एक दूसरा एल्सेस लॉरेन नहीं बनाना चाहते थे। काफ़ी सिर पटकने के बाद फ्रांस को अपनी मांग छोड़नी पड़ी और उसको अपने भौगोलिक गारंटी संबंधी निम्न बातों पर राज़ी होना पड़ा। पहला, पंद्रह साल तक राइन नदी के दाएँ तट के प्रदेश पर मित्र राष्ट्र की सेनाओं का कब्जा रहे। दो, राइन क्षेत्र का पूर्ण रूप से असैनिकीकरण हो जाए जिससे जर्मनी वहाँ कोई किलाबंदी नहीं कर सके। और तीन, एक त्रिदलीय संधि की जाए जिसके अनुसार अमेरिका और ब्रिटेन ये वादा करे कि यदि भविष्य में कभी जर्मनी फ्रांस पर आक्रमण करे तो वे उसकी सहायता करेंगे। ब्रिटेन और अमेरिका ने ऐसा करने का वचन दे दिया। अमेरिका ने पीछे चलकर वर्साय में हुई संधियों का अनुमोदन करने से इनकार कर दिया। फलस्वरूप ब्रिटेन और अमेरिका द्वारा दिए गए वचन व्यर्थ हो गए। ब्रिटेन अपने वचन को निभाने में असमर्थ था, क्योंकि उसका भाग देना अमेरिका के आने पर ही निर्भर था। फ्रांस को ऐसा अनुभव हुआ कि उसको धोखा दिया गया है। उसे भौगोलिक गारंटी की आशा छोड़ देनी पड़ी। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में फ्रांस अपनी स्थिति को बहुत निर्बल और आरक्षित समझने लगा। जर्मनी के प्रतिशोध से बचने के लिए वे कूटनीतिक उधेड़बुन में डूब गया। फ्रांस जब अपनी सुरक्षा के लिए ब्रिटेन और अमेरिका से अनुत्तेजित आक्रमण के विरुद्ध गारंटी पाने के प्रयत्न में असफल हो गया, तब इसके सामने केवल दो मार्ग बच गए जिनका अवलंबन करके वे अपनी सुरक्षा कर सकता था। फ्रांस के सामने पहला उपाय था कि जर्मनी कूटनीतिक क्षेत्र से एकदम अलग कर दिया जाए तथा उसको चारों तरफ़ से घेर लेने के लिए यूरोप के विभिन्न राज्यों के साथ संधि करके गुटबंदी की जाए।
दूसरे, राष्ट्र संघ के द्वारा ऐसी सुरक्षा प्रणालियों का सृजन कराया जाए जिससे अकारण आक्रमण के विरुद्ध वास्तविक गारंटी प्राप्त हो सके। फ्रांस ने दोनों मार्गों का एक ही साथ अवलंबन करना शुरू किया, जिसके फलस्वरूप यूरोप में फ्रांस के नेतृत्व में अनेक गुट तथा राष्ट्र संघ के तत्व आवधान में अनेक सुरक्षा समझौता कायम हुए। वर्साय संधि के बाद फ्रांस को अपनी सुरक्षा के लिए राष्ट्र संघ के अस्तित्व के सिवा कोई गारंटी प्राप्त नहीं थी। फ्रांस इसको अपर्याप्त समझता था। उसकी दृष्टि में राष्ट्र संघ के विधान में उस प्रक्रिया को भलीभांति स्पष्ट नहीं किया गया, जिसके अनुसार वे विभिन्न राज्यों के बाह्य आक्रमण से रक्षा करने का उद्योग करेगा। फ्रांस को संशय था कि राष्ट्र संघ के विधान में पाबंदी संबंधी धारणाएँ दस, सोलह और सत्रह प्रभावशाली नहीं हो सकी है। वास्तव में असेंबली की प्रथम बैठक में ही इन धाराओं की कड़ी आलोचना हुई। कोई राष्ट्र दसवीं धारा को बिल्कुल निकलवा देना चाहता था तो कोई सोलहवीं धारा में अपवाद की धारा जोड़वाना चाहता था। राष्ट्र संघ असेंबली की प्रथम बैठक में ये स्पष्ट हो गया कि कोई देश राष्ट्र संघ के ऊपर अपनी सुरक्षा के लिए निर्भर नहीं कर सकता। ऐसी स्थिति में व्यक्तिगत रूप से संधियाँ और गुटबंदियाँ ही सुरक्षा का एकमात्र उपाय थी। फ्रांस इसी उपाय पर ज़ोर देने लगा। आंग्ल फ्रांसीसी मतभेद। फ्रांस ब्रिटेन की मित्रता का एक बहुत बड़ा इच्छुक था। उसका विश्वास था कि अगर ब्रिटेन उसकी सुरक्षा की गारंटी दे दे तो उसकी बहुत बड़ी समस्या का समाधान हो जाएगा। अतः फ्रांस ब्रिटेन के साथ संधि करने के लिए बराबर आग्रह करने लगा। अंत में जनवरी 1922 में ब्रिटिश सरकार फ्रांस के साथ एक संधि करने के लिए तैयार हो गई। इस संधि की प्रस्तावित शर्तें वे ही थी जिन पर 1919 में ब्रिटेन हस्ताक्षर नहीं कर सका था। यदि जर्मनी ने अकारण ही फ्रांस पर आक्रमण करने की कोई गतिविधि की तो ब्रिटेन तुरंत ही फ्रांस की सहायता करेगा। तत्कालीन फ्रांसीसी प्रधानमंत्री पुआनकारे इस स्पष्ट संधि से संतुष्ट नहीं था। उसकी ये मांग थी कि इस आश्वासन के साथ एक सैनिक समझौता भी किया जाए, जिससे ये स्पष्ट हो जाए कि ब्रिटिश सेना किस प्रकार की सहायता देगी। ब्रिटिश सरकार इतनी दूर जाने के लिए तैयार नहीं थी, अतः आंग्ल फ्रांसीसी वार्तालाप पूर्णतया निरर्थक हो गया। पृष्ठ 213। अब प्रश्न ये उठता है कि ब्रिटेन और फ्रांस के बीच इस तरह के मतभेद के क्या कारण थे। वास्तव में युद्ध के बाद आंग्ल फ्रांसीसी मतभेद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के इतिहास का एक महत्वपूर्ण तथ्य था। जिस दिन तोपों की गर्जना बंद हुई और विराम संधि पर हस्ताक्षर हुए, उसी दिन से ये दोनों भूतपूर्व मित्र राज्य प्रत्येक अंतर्राष्ट्रीय मामले पर एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत विचार व्यक्त करने लगे।
लॉर्ड जॉर्ज को विश्वास था कि जर्मनी को इतना पस्त कर दिया गया है कि कम से कम साठ साल के पूर्व अपनी खोई हुई शक्ति को पुनः प्राप्त नहीं कर सकता है। इसलिए वे फ्रांस की उग्र नीति पर रोड़े अटकाने लगा। लेकिन क्लीमेशो का विचार दूसरा ही था। उसका विश्वास था कि जर्मन जब चाहेंगे फ्रांस पर आक्रमण कर देंगे। अतः वे अपने देश को इस भावी आक्रमण के संकट से सुरक्षित करना चाहता था। ब्रिटेन को इस तरह के किसी संकट का भय नहीं था। युद्ध से अपार क्षति हुई थी और अंग्रेज़ लोग अपने आर्थिक पुनरुत्थान के लिए उत्सुक थे। ब्रिटेन की आर्थिक प्रगति के लिए जर्मनी का अपने पैरों पर खड़ा होना बहुत आवश्यक था, क्योंकि जर्मनी ब्रिटिश मालों का बहुत बड़ा बाज़ार था। इसलिए ब्रिटेन जर्मनी का पुनर्निर्माण देखना चाहता था, परंतु फ्रांस के लिए एक पुनर्निर्मित जर्मनी सबसे बड़ा खतरा था। क्लीमेशो ब्रिटेन के इस रवैये को नापसंद करता था। युद्ध के बाद से उसने लॉर्ड जॉर्ज से शिकायत की, आप हमेशा हम लोगों के विरुद्ध रहे हैं, वे तो हमारी परंपरा की नीति है। लॉर्ड जॉर्ज ने जवाब दिया, वास्तव में चौदहवीं शताब्दी से ही ब्रिटेन और फ्रांस एक दूसरे के विरोधी रहे हैं। विवश होकर ब्रिटेन को 1904 में फ्रांस से मित्रता करनी पड़ी थी। वह मित्रता 1918 तक कायम रही, लेकिन जिस समय उसका उद्देश्य पूरा हो गया, दोनों देश अपने पुराने स्थान पर चले गए। नतीजा ये हुआ कि ब्रिटेन का प्रोत्साहन पाकर जर्मनी संधि की शर्तों का उल्लंघन करने लगा और कुछ दिनों में यूरोप की एक महान शक्ति बन बैठा। आंग्ल फ्रांसीसी मतभेद के कुछ और कारण भी थे। ब्रिटेन यूरोपीय शक्ति संतुलन को पुनर्स्थापित करना चाहता था। एक बहुत शक्तिशाली फ्रांस संसार में ब्रिटिश साम्राज्यवादी हितों के हक में अच्छी नहीं थी। इससे जर्मनी के आर्थिक जीवन को पुनर्जीवित करने में भी कठिनाई होती। इस तरह एक कमज़ोर जर्मन न तो ब्रिटिश व्यापार के हक में अच्छा था और न क्रांतिकारी रूस के विरुद्ध में ही। ब्रिटेन को रूसी साम्यवाद से बहुत डर था। ब्रिटिश साम्राज्य के लिए ये एक बहुत बड़ा खतरा था। इस खतरे को रोकना ब्रिटेन की एक मुख्य नीति थी। ये तभी संभव था जब जर्मनी को शक्तिशाली बनाया जाए। इस तरह वर्तमान शताब्दी की तीसरी दशाब्दी में आंग्ल फ्रांसीसी संबंध में काफ़ी मनमुटाव पैदा हो गया। दोनों के राष्ट्रीय स्वार्थ एक दूसरे के विपरीत थे और इसलिए मनमुटाव का बढ़ना अवश्य भावी था। युद्ध के समय दोनों सहयोगी एक दूसरे के विरोधी हो गए। इसका नतीजा ना तो इन दोनों देशों के हक में ही अच्छा था और न विश्व शांति के हक में ही। बेल्जियम के साथ संधि। जब फ्रांस ब्रिटेन की तरफ़ से निराश हो गया था तो वे यूरोप के उन विविध तृप्त राज्यों की तरफ़ झुका, जिनका हित वर्साय संधि द्वारा स्थापित यथास्थिति को बनाए रखने में था। फ्रांस को अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए छोटे राष्ट्रों की ओर देखना पड़ा।
उनको मिलाकर गुटबंदियाँ कायम करने के सिवा उसके सामने कोई मार्ग नहीं रह गया। इस दिशा में फ्रांस ने जो पहले कदम उठाया, वे बेल्जियम के साथ समझौता था। विगत युद्ध से ये अनुभव प्राप्त हुआ था कि दोनों देशों के हित इसी में है कि वे मिलजुल कर अपनी सुरक्षा की योजना बनाएँ। अतः 7 सितंबर 1920 को दोनों देशों के सैनिक अधिकारियों ने एक समझौता किया। यद्यपि ये समझौता राष्ट्र संघ में दर्ज करा दिया गया था, किंतु इसकी महत्वपूर्ण शर्तें गुप्त रखी गई थी। फिर भी ये स्पष्ट कर दिया गया कि फ्रांस और बेल्जियम जर्मनी के आक्रमण से अपनी रक्षा के लिए सैनिक दृष्टि से एक हो गए हैं। इस सैनिक गुटबंदी के कारण पश्चिम में फ्रांस की स्थिति सुरक्षित हो गई। पृष्ठ 214 पोलैंड के साथ संधि। फ्रांस का काम केवल बेल्जियम के साथ समझौता कर लेने से ही चलने वाला नहीं था, उसे एक शक्तिशाली राज्य को मित्र बनाने की आवश्यकता थी। शांति संधि द्वारा स्थापित पोलैंड ही एक ऐसा देश था जो क्षेत्रफल तथा आबादी की दृष्टि से बड़ा था और जिनका हित फ्रांस के हित से मिलता जुलता था। नवनिर्मित पोलैंड की जनसंख्या तीन करोड़ के लगभग थी और उसमें जर्मन जाति के लोग बहुत बड़ी संख्या में निवास करते थे। पोलैंड का निर्माण करते हुए राष्ट्रीयता के सिद्धांत का पूर्ण रूप से अनुसरण नहीं किया गया था और उसमें अनेक ऐसे प्रदेशों को शामिल कर दिया गया था जिन्हें वस्तुतः जर्मनी का अंग होना चाहिए था। इस कारण फ्रांस के समान उसे भी जर्मनी का डर बना हुआ था। गलियारे के निर्माण के कारण जर्मनी दो भागों में बट गया था और वे स्वाभाविक था कि जर्मनी इस गलियारे का नामो निशान मिटा दे। पोलैंड को जर्मनी के आक्रमण की आशंका हमेशा बनी रहती थी। इस तरह फ्रांस और पोलैंड दोनों को आपसी आवश्यकताओं में पूरा पूरा मेल बैठता था। जर्मन आक्रमण की आशंका ने इस दोनों देशों को एक सूत्र में बाँध दिया। ऐसा कहा गया कि फ्रांस और पोलैंड एक दूसरे के ऐतिहासिक मित्र रहे हैं। इस मित्रता का परिचय फ्रांस ने उस समय पोलैंड को मदद देकर जब 1920 में बोल्शेविकों ने वार्सा पर हमला कर दिया था। इसके बाद पोलैंड की सेना को आधुनिक ढंग से संगठित करने के लिए फ्रांस से एक सैनिक शिष्टमंडल वार्सा पहुँचा। दोनों देशों के बीच एक राजनीतिक समझौता करने के लिए बातचीत शुरू हुई और अंततोगत्वा 19 फरवरी 1921 को फ्रांस और पोलैंड के बीच एक संधि हो गई, जिसमें दोनों देशों ने न केवल राजनीतिक क्षेत्र में परस्पर सहयोग का वचन दिया, अपितु गुप्त रूप से ये भी तय किया कि सैनिक दृष्टि से भी वे एक दूसरे से सहयोग करें। बाहरी आक्रमण से अपनी रक्षा के लिए दोनों देशों ने एक दूसरे के साथ देने का वचन दिया।
1922 में इस संधि का अनुमोदन हो गया और 1932 में इसकी अवधि 10 वर्ष के लिए और बढ़ा दी गई। उक्त दो संधियों से फ्रांस को ये लाभ हुआ कि यदि जर्मनी ने उस पर हमला किया तो पश्चिम में बेल्जियम और पूर्व में पोलैंड से उसका सहयोग मिलेगा। फ्रांस पोलैंड की सेना को आधुनिक ढंग से संगठित करने और युद्ध सामग्री द्वारा उसकी सहायता करने लगा। इस संधि से दोनों देशों के बीच काफ़ी असंतोष भी हुआ। कुछ फ्रांसीसी का मत था कि पोलैंड की मित्रता से फ्रांस को लाभ की अपेक्षा हानि अधिक होगी। इसी तरह वार्सा में स्थित फ्रांसीसी सैनिक मिशन को लेकर पोलैंड वासियों में घोर असंतोष था। किंतु जैसा प्रोफेसर कार कहते हैं, ये गुटबंदी समान हित के सुदृढ़ आधार पर हुई थी। इस कारण मामूली असंतोष से टूट नहीं सकती थी। अंतर्राष्ट्रीय महत्व के हर राजनैतिक प्रश्न पर फ्रांस और पोलैंड दोनों एक दूसरे का बराबर साथ देते रहे तथा हर सार्वजनिक वाद विवाद में साथ साथ मत देते रहे एवं एक तरह के ही भाषण देते रहे। लघु मैत्री संघ। फ्रांसीसी नेताओं को इतने पर भी संतोष नहीं हुआ, वे किसी महान राज्य के साथ संधि करना चाहते थे। दिसंबर 1921 में उसने ब्रिटेन का साथ इसी ढंग की संधि करने का असफल प्रयास किया था। फ्रांस ने अब अपने नेतृत्व में छोटे छोटे राज्यों को संगठित करने का काम शुरू किया। अपनी स्थिति को सुरक्षित रखने के लिए 1920 से 21 में उसने चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया और रोमानिया का एक त्रिगुट संगठित किया। ये छोटा त्रिगुट या लघु मंत्री संघ लिटिल एंटेंटी के नाम से प्रसिद्ध है, जिसका उद्देश्य ये देखना था कि जर्मनी फिर से सर न उठा सके और हॉप्सबुर्ग राजवंश के सम्राट फिर से अपने राज्य की स्थापना न कर सके। इस समझौता के अनुसार तीनों हस्ताक्षरकारी देशों ने इस बात को स्वीकार किया कि अकारण आक्रमण होने पर तीनों मिलकर आक्रमण से प्रभावित देश की सैनिक सहायता करेंगे और यथास्थिति बनाए रखने में एक दूसरे की मदद करेंगे। फ्रांस इस त्रिगुट का संरक्षक था। त्रिगुट की सरकारें पूरी तरह से फ्रांसीसी प्रभाव में थी। ये तीनों राज्य विदेशी मामलों में फ्रांस के विश्वास पात्र पिछल गुआ हो गए। फ्रांस ने ये वचन दिया कि हंगरी से वह छोटा त्रिगुट के सभी देशों की रक्षा करेगा तथा युगोस्लाविया को इटली से विशेष रूप से बचाएगा। इन सारे प्रयत्नों के फलस्वरूप फ्रांसीसी सुरक्षा की समस्या बहुत हद तक हल हो गई। फ्रांस जर्मनी के खिलाफ आत्मरक्षा के लिए जो साधन जुटा रहा था, उसमें इन तीन नए राज्यों को अपने साथ रखना महत्वपूर्ण था। इन राज्यों के हित इसमें था कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया और हंगरी फिर से अपनी शक्ति न बढ़ा सके। फ्रांस भी यही चाहता था और इसलिए छोटा त्रिगुट के राज्यों के साथ उसका घनिष्ठ संपर्क स्थापित हो सका। 1922 में उक्त समझौता में पोलैंड भी शामिल हो गया। पृष्ठ 215।
इतना होने पर भी फ्रांस को संतोष नहीं हुआ। छोटा त्रिगुट उसकी संरक्षता में स्थापित हुआ था, लेकिन वे स्वयं इसका सदस्य नहीं था। वे इन राज्यों के साथ प्रत्यक्ष रूप से संधि करना चाहता था। अतः 24 जनवरी 1924 को फ्रांस और चेकोस्लोवाकिया के बीच एक संधि हुई। संधि की शर्तों के अनुसार विदेश नीति संबंधित मामलों पर दोनों देशों ने एक दूसरे से परामर्श लेने तथा आवश्यकता पड़ने पर एक दूसरे की मदद करने का वादा किया। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में इस संधि का महत्व बहुत बड़ा था। इससे फ्रांस और चेकोस्लोवाकिया एक दूसरे के बहुत समीप आ गए और अंतर्राष्ट्रीय मामलों से एक तरह की नीति का अवलंबन करने लगे। ठीक इसी तरह की एक संधि दो साल बाद 1926 में फ्रांस ने रोमानिया के साथ की। इसमें भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में परस्पर सहयोग करने की बात दोहराई गई थी। इसके अतिरिक्त दोनों देशों ने ये वादा किया कि अगर उसमें से किसी एक पर कोई अकारण हमला हुआ तो वे परस्पर मिलकर इस बात को तय करेंगे कि दूसरे राज्य को अपने मित्र की सहायता के लिए क्या करना चाहिए। 1927 में फ्रांस ने युगोस्लोवाकिया के साथ भी इसी ढंग की संधि कर ली। इस तरह सुरक्षा के नाम पर छह देशों के साथ संधि करके फ्रांस ने यूरोप की राजनीति में एक नया प्रभुत्व कायम किया। यूरोप में फ्रांस की शक्ति और गौरव चरम सीमा पर पहुँच गई। फ्रांस यूरोप का एक अग्रणी राष्ट्र बन गया। फ्रांसीसी गुटबंदी का खोखलापन। इसमें संदेह नहीं कि इन संधियों के द्वारा मानसिक दृष्टि से फ्रांस ने अपनी सुरक्षा की समस्या का समाधान बहुत हद तक कर दिया। किंतु ये संधियाँ फ्रांस को बहुत महँगी पड़ी। इन संधियों के कारण वे अब न केवल वर्साय संधि का पालन कराने के लिए ही निश्चित रूप से वचनबद्ध था, अपितु सारे यूरोपीय शांति समझौते के लिए भी। इस व्यवस्था में अनेक कमजोरियाँ थी। महायुद्ध के बाद स्थापित नए राज्यों की आर्थिक स्थिति अति शोचनीय थी और अनिश्चित थी और उसके पास सैनिक साधन भी पर्याप्त नहीं थे। क्षेत्रफल की दृष्टि से वे काफ़ी छोटे राज्य थे। वे अपनी शक्ति तभी बढ़ा सकते थे जब आर्थिक दृष्टि से इनकी भरपूर सहायता की जाए। फ्रांस इन्हें सदैव कर्ज देने के लिए विवश था। फ्रांस इन राज्यों को अपनी स्थिति मज़बूत करने के लिए बराबर कर्ज देता रहा। इसकी सेना को शिक्षा देने के लिए फ्रांसीसी अफसर भेजे गए। इस तरह ये राज्य फ्रांस के लिए अस्थायी रूप से बोझ बन गए। इस व्यवस्था की दूसरी दिक्कत ये थी कि ये राज्य फ्रांस की सीमा से बहुत दूर पर स्थित थे। इन राज्यों की सीमाओं में कहीं भी लगाव नहीं था। युद्ध के समय ये संभव नहीं था कि इनकी सेनाएँ फ्रांस की सहायता के लिए दौड़ी चली आए। इसके अतिरिक्त इन राज्यों की अपनी अपनी समस्याएँ थी। पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया में काफ़ी संख्या में जर्मन लोग निवास करते थे।
पृष्ठ 216। इससे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जटिलता का आना अवश्यंभावी था। अपने पड़ोसी राज्य से इनका बराबर झगड़ा होता रहता था और फ्रांस ने इन झगड़ों में मदद करने का वादा किया था। इस तरह का वचन देकर फ्रांस ने अपनी सैनिक जिम्मेवारियों को इतना बढ़ा लिया कि जब आवश्यकता पड़ी तो उसको पूरा करना उसके लिए असंभव हो गया। इससे भी बढ़कर फ्रांस को ये घाटा हुआ कि उक्त सुरक्षा व्यवस्थाओं के कारण फ्रांस के प्रति पूर्वी और पश्चिमी यूरोप में संदेह पैदा होने लगा। भय से भय की उत्पत्ति होती है। यूरोप के अन्य राज्यों को संदेह होने लगा कि सुरक्षा के लिए विरोधी गुटबंदियों की स्थापना अनिवार्य हो गई। जर्मनी, इटली और सोवियत संघ अपना अपना गुट तैयार करने की बात सोचने लगे और कुछ दिनों में इन देशों का गुट भी कायम हो गया। गुटबंदियों का वह दूषित वातावरण, जिसके कारण प्रथम विश्व युद्ध का विस्फोट हुआ था, यूरोप में एक बार पुनः छा गया तथा कुछ ही दिनों के बाद यूरोप तीन शक्तिशाली गुटों में विभाजित हो गया। अध्याय बीस समाप्त। पृष्ठ 217।